कि मैं तेरा कर्ज चुका पाऊं इतना आसा नहीं होगा मां क्या दीपक लव से जुदा हो पाया है क्या सूरज बिन प्रकास कभी आया है क्या बिन वर्सा बादल छाया है तो सूच जरा मा तेरे बिना कोई अस्तित ही नहीं मेरा इस जहां में तेरा हाथ पड़े मेरे सर में तो पहुंचू कहां से कहां में पर तेरे बिन एक पग भी चल पाऊं इतना आसा नहीं होगा मां मैं तेरा कर्ज चुका पाऊं इतना आसा नहीं होगा मां गर हो सके तो एक एहसान एवर कर बच्पन के उन खनकते सिक्कों का मेरी हथेली पे सोर कर दे उस थपड के साथ प्यार को भी जोड कर फिर मैं पूँचू वो आंसू तरे पल्लू से रोग कर रुमाल से पूँच पाऊं इतना आसा नहीं होगा मा मैं तेरा कर्ज चुका पाऊं इतना आसा नहीं होगा तो एक सैर है तिरी मुहबबत के प्यास में हम किस किस से मुखर गए तुझे ऐसे चुपाया अपने दिल में कि मेरे अपने मुझ से सवाल कर गए मैं जानता था तुम छोड जा चुके हो मैं जानता था तुम छोड जा चुके हो पर देख तिरे लौट आने की जा है मैं आज फिर तिरी गली से कुजर गए एक और है कि हमसे तो एक सहर नहीं बदला जाता फिर पता नहीं लोग महबूब कैसे बदल लेते हैं दर बदल जाये तो हमें नीद नहीं आती फिर पता नहीं लोग बिस्तर कैसे बदल लेते हैं मा ने सव रुपए दिये थे असी का ब्रेसलेट 20 की रुमाल ले आया मेले से मा ने सव रुपए दिये थे असी का ब्रेसलेट 20 की रुमाल ले आया मेले से अब तुझी कितनी मुहबबच चाहिए मेरे से यारों दोस्तों दुआ करना एक सफर ऐसा भी आए दोस्तों दुआ करना एक सफर ऐसा भी आए वो कहे बैटी नहीं है मेरे में मैं कहूं बात कर लो मेरे से दिखाओ रहे कि जिंदगी की उपर है लोग अपना घर कौन छोड़ना चाहता है फिर भी काणान वस जाना पड़ता है बाहर पर देश में जाते हैं लोग तो उसके उपर कुछ लिखा था फिर से भटा काया हूं मैं ऐ जिंदगी तुझसे थकाया हूं मैं फिर से भटक आया हूँ मैं, ऐ जिन्दगी तुझसे थक आया हूँ मैं, जाने कौन लोग हैं जो तुझे भाते होंगे, तेरे लिए तो घर भी छोड़ाया हूँ मैं गजब की सर्म थी एक जमाने में, अब तो लोग जहर से भी बच जाते हैं गजब की सर्म थी एक जमाने में, अब तो लोग जहर से भी बच जाते हैं, अब दगे बाजी करते हैं और दगाबाज भी कहे जाते हैं एक अपने मित्र के लिए लिखा था, एक मेरा मित्र है, यहीं आएस की तयारी कर रहा है मौनू नामे उसका, जिक्रियार है उसके लिए लिखा था तो कितनी भी खुबसूरत के उना हो ऐज जिंदगी, खुसमिजाज दोस्तों के बगएर बुजी-बुजी सी साम लगती है, और हर साम मुलाकात ना हो उन कमीनों से, तो बड़ी से बड़ी महफिल भी समसान लगती है अच्छा, एक अपने देश के सिपाईों के लिए लिखा था, मुझे लगता है हर सिपाई का सम्मान करना चाहिए, फिर वो ट्राफिक प्लिसकर में ही क्यों न हो, क्योंकि वो पूरा-पूरा दिन खड़ाय रह सकते हैं और हम यहां ऐसे नॉर्मल भी नहीं खड़े हो बता इस कुरोना से मैं कब डरा, जी हां मैं वही हूँ, मैं वही हूँ जो पूलिस की वर्दी पहने तेरे लिए हर जगाए खड़ा, थैंको सुक्रिया